देने के लिए और आपसे विदा लेते हैं। हमारी अगली कवित्री शायरा हमारे साथ जुड़ चुकी हैं और उनका हम बहुत स्वागत करते हैं।
नमस्कार।
नमस्कार जी, ये हैं दिल्ली से हमारे साथ हमारी अगली शायरा कवित्री आदरणीय वंदना कुंवर रायज़ादा जी और ये डॉक्टर कुंवर बेचैन साहब की पुत्री हैं और दिल्ली प्रशासन के सर्वोदय विद्यालय में शिक्षा के पद, शिक्षक के, शिक्षिका के पद पर कार्यरत हैं और इन्हें भी कई सम्मानों से सम्मानित किया जा चुका है। लोक संस्कृति अतिथि सम्मान, हिंदी साहित्य सम्मान, साधना सम्मान और अग्निवेश सम्मान, छत्रपति शिवाजी सम्मान और बहुत सारी संस्थाओं से जुड़ी हुई हैं, बहुत सारी संस्थाओं से सम्मानित हो चुकी हैं और बहुत सुंदर गजलें कहती हैं तरन्नुम में। आप सुनेंगे तो आप कायल हो जाएँगे इनकी गजलों के। बहुत स्वागत है आपका वंदना कुंवर रायजादा जी, बहुत स्वागत है।
बहुत-बहुत शुक्रिया रीता जी। मेरा सु- परिचय देने के लिए और मुझे आमंत्रित करने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया।
जी, बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
जी, आपकी आज्ञा हो तो
जी, आप क्या क्या प्रस्तुत, जी, क्या प्रस्तुत करेंगी सबसे पहले आप हमारे दर्शकों के लिए, सुनने वालों के लिए?
जी, सर्वप्रथम माँ वाणी को प्रणाम करती हूँ और माँ के चरणों में कुछ दोहे कहने का मेरा मन है।
जी।
तो मैं कह सुनाती हूँ दोहे।
जी, स्वागत है, स्वागत, बहुत स्वागत है।
माँ के आशीर्वाद बिन, माँ के बिन आशीष के बने न कोई काम। माँ के बिन आशीष के बने न कोई काम। उनके चरणों में मिले हमको चारों धाम, हमको चारों धाम। दमयंती जी मुझे सुन रही हैं, बहुत-बहुत शुक्रिया। बिना कहे समझे वही, बिना कहे समझे वही, मेरे मन की बात। बिना कहे समझे वही, मेरे मन की बात।
बाकी सब बैठे रहे, लगा लगा कर घात, लगा लगा कर घात। आंचल में जब तक रहे, आंचल में जब तक रहे, गए जगत को भूल। माँ सब कुछ तूने सहा, हमें दिए बस फूल, हमें दिए बस फूल। और कहती हूँ, जननी को मत भूलिए, जननी को मत भूलिए, जननी है भगवान, जननी चारों धाम है, बस लो इतना जान, इतना लो बस जान। बहुत बहुत शुक्रिया सभी का, इतने स्नेह के साथ मुझे सभी लोग सुन रहे हैं। दीपा जी हैं, गौरव सिंघल जी, नीता जोशी जी, सभी का स्नेह मुझे मिल रहा है। और पूनम माटिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया सभी का। और आज जैसा कि बेटी दिवस है, तो दो तीन माहिया मैं बेटिया के लिए सुनाना चाहती हूँ। तुमसे जो नाता है, तुमसे जो नाता है, ईश बनाए जो, वो मुझको भाता है। ईश बनाए जो, वो मुझको भाता है। जिस घर में है बेटिया, जिस घर में है बेटियाँ, चहक रहा हरदम, छाई है सब खुशियाँ। चहक रहा हरदम, छाई है सब खुशियाँ। और एक माहिया देती हूँ बिटिया के लिए। निरुपमा चतुर्वेदी जी, पूनम माटिया जी, प्रतिमा सिंह मेरी सखी हैं, मेरी अ, स्कूल में मेरी प्रिय सखी हैं। मेरे साथ शिक्षण करती हैं, वो शिक्षिका हैं मेरे साथ, वो भी स्नेह दे रही हैं। प्रेम बिहारी मिश्रा जी हैं, बहुत बहुत आशीर्वाद दे रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सभी का। <clears throat> मेरी परछाई तुम, मेरी परछाई तुम, पूर्ण हुआ जीवन जब से हो आई तुम।
क्या बात क्या बात।
पूर्ण हुआ जीवन जब से हो आई तुम। और दो तीन माहिया अगर आप लोगों को अच्छे लग रहे हैं तो मैं माँ के लिए निवेदित करती हूँ। वो खूब सजाया है, वो खूब सजाया है, माँ तुझसे जीवन जो मैंने पाया है।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
माँ तुझसे जीवन। बहुत बहुत शुक्रिया रीता जी। जो मैंने पाया है, माँ जो कुछ सीखा है, माँ जो कुछ सीखा है, तेरी बातों से वो श्लोक सरीखा है,
बहुत सुंदर। हाँ। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
वो श्लोक सरीखा है।
बहुत सुंदर।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत सुनने वालों का भी बहुत बहुत।
आपकी पुत्री शायद वंशिका राय रायज़ादा जी आपकी पुत्री हैं?
जी, वर्णिका रायज़ादा <laughs> वो भी सुन रही है मेरा काव्य पाठ।
जी, वो जुड़ी हुई हैं और आपके कमेंट्स कर रही हैं और भारती शर्मा जी, पुष्कर जी, अस्थाना बामन गया जी, बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं और आपकी प्रस्तुति को, आपके दोहों को बहुत पसंद कर रहे हैं।
जी।
उन सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग लगातार बने हुए हैं, उत्साह बढ़ाते जा रहे हैं हम सभी का। बहुत धन्यवाद आप सभी का।
जी।
नीता जोशी जी बहुत शुक्रिया, नरेश चंद्र जोशी जी, पूनम माटिया जी, सभी जुड़े हुए हैं और बहुत सुंदर तरन्नुम, आप तो गाती भी बहुत अच्छा है, बहुत सुंदर गाती हैं और आपका तरन्नुम लाजवाब है, हम तो उसके कायल है, बहुत सुंदर गाती हैं आप जी।
धन्यवाद, शुक्रिया। धन्यवाद रीता जी। शुक्रिया। मैं सुनने वालों का भी, सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद करती हूँ और सभी बड़े स्नेह के साथ मुझे सुन रहे हैं। पूनम जी का तो हमेशा मुझे स्नेह मिलता है और जोशी जी, वो भी हमेशा मुझे एक छोटी बहन की तरह प- स्नेह देते हैं हमेशा। पहले भी मैं उनके पटल से काव्य पाठ कर चुकी हूँ, तो बहुत स्नेह देते हैं वो भी, उनका भी बहुत-बहुत शुक्रिया।
अनीस अहमद साहब भी आपके लिए लिख रहे हैं और
जी, बहुत धन्यवाद सभी का।
डॉक्टर दमयंती शर्मा जी के भी कमेंट। जी, अब आप हम हमारे श्रोताओं को क्या प्रस्तुत करेंगी, क्या सुनाना चाहेंगी?
जी, मैंने दो ही दोहे और माहिया से शुरुआत की। अब मैं आती हूँ मुक्तक पर।
जी।
माहिया मेरी प्रिय विधा है वैसे, मैंने बहुत से माहिया लिखे।
जी।
अ, अब मैं प्रस्तुत करती हूँ अपने मुक्तक।
जी, स्वागत है।
जैसा कि अ, आजकल आज़ादी का महोत्सव मन रहा है, अमृत महोत्सव मन रहा है।
जी जी।
तो जब हम आज़ादी की बात करते हैं तो शहीदों की बात ना हो ऐसा नहीं हो सकता। उनको हमें याद करना ही होगा।
जी बिल्कुल।
उन्हीं के प्रयास से, उन्हीं के कारण आज हम इतने स्वतंत्र होकर बैठे हैं अपने घर में और आराम से बैठे हुए हैं। वो माइनस टेम्परेचर पर बॉर्डर पर खड़े होते हैं और हम आराम से आज घर में बैठे हैं। तो मैं उन्हें याद करते हुए चार पंक्तियाँ निवेदित करती हूँ शहीदों को।
जी।
ले हथेली पे जां देखो वो चल दिए, ले हथेली पे जां देखो वो चल दिए, रो रहा आसमां देखो वो चल दिए, वो जिए और मरे इस वतन के लिए, वो जिए और मरे इस वतन के लिए, छोड़ कर दास्तां देखो वो चल दिए, छोड़ कर दासतां देखो वो चल दिए, ले हथेली पे जां देखो वो चल दिए।
वाह वाह। बहुत सुंदर।
और आजकल जैसा कि कोरोना काल चल रहा है, फिर से हम घर में कैद हैं, बाहर निकलने में डर लगता है, तो कहती हूँ, ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ। बढ़ा है पाप धरती पर तुम्हें मानव पुकारे है, बढ़ा है पाप धरती पर तुम्हें मानव पुकारे है, करो संहार दानव का किशन बस में तुम्हारे है, सुदर्शन लेके तुम अपना समर में छा गए थे तब, सुदर्शन लेके तुम अपना समर में छा गए थे तब, छिड़ा है फिर महाभारत तुम्हारे ही सहारे है, छिड़ा है फिर महाभारत तुम्हारे ही सहारे है, है जागा कंस फिर से आज फिर कौरव ने ललकारा, है जागा कंस फिर से आज फिर कौरव ने ललकारा, उठा है शीश दुर्योधन का द्रौपदी का भी मन हारा, कि देकर ज्ञान गीता का तुम्हें अर्जुन जगाना है, <clears throat> कि देकर ज्ञान गीता का तुम्हें अर्जुन जगाना है, समय अब आ गया बदलो तुम्ही जीवन की जलधारा, समय अब आ गया बदलो तुम्ही जीवन की जलधारा।
बहुत खूब, बहुत अर्जुन जगाना। हाँ।
बहुत बहुत शुक्रिया, सभी लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं।
बहुत सुंदर, बहुत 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 प्यारा मुक्तक, बहुत सुंदर।
बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।
आज सुंदर संदेश दिया इस मुक्तक के माध्यम से आपने सभी को बहुत सुंदर संदेश दिया, बहुत बहुत बधाई आपको। और भूपेंद्र सिंह सर जुड़े हुए हैं हमारे साथ, आसमा गोयल जी जुड़ी हुई हैं, और आप सभी का बहुत स्वागत है और लगातार बने रहिए। पूनम माटिया जी भी बनी हुई है लगातार, मनाली सिंह, मनीषा सिंह भी नहीं, मोनिका सिंह भी जुड़ी हुई हैं, बहुत स्वागत है आप सभी का। जी, अब आप क्या प्रस्तुत करेंगी?
जी, बहुत शुक्रिया सभी का।
जी, मैंने जैसे कि शहीदों की बात की, तो एक शहीद की पत्नी की व्यथा उसको लेकर मैंने एक गीत लिखा।
जी। जी।
वो प्रस्तुत कर रही हूँ आपके सामने।
जी जी, स्वागत स्वागत है, बहुत स्वागत है।
जी, धन्यवाद, शुक्रिया।
हरीश नवल सर जुड़ गए हैं और नमस्कार हरीश नवल सर, बहुत स्वागत है।
नमस्कार सर।
इस आयोजन के अध्यक्ष आदरणीय हरीश नवल सर का बहुत स्वागत है आपका। जी।
बहुत-बहुत नमस्कार सर आपको। मैं बहुत भाग्यशाली हूँ कि आप मेरा काव्य पाठ सुन रहे हैं। <clears throat> बहुत-बहुत शुक्रिया। तो मैं प्रस्तुत करती हूँ एक शहीद की पत्नी की व्यथा।
जी, बहुत स्वागत है।
बिन तुम्हारे अधूरा है संसार ये, बिन तुम्हारे अधूरा है संसार ये, तुम ही तो मेरे प्यारे परम मीत हो, तुम ना हो तो है सूना ये जीवन मेरा, तुम ना हो तो है सूना ये जीवन मेरा, तुम ही तो मेरी शाश्वत अमर प्रीत हो, बिन तुम्हारे अधूरा है संसार ये। और देखिएगा उसकी व्यथा।
जी।
शब्द हैं मौन नैनों में आँसू भरे, शब्द हैं मौन नैनों में आँसू भरे, मेरा व्याकुल ये मन कैसे धीरज धरे, तुम गए तो गया मेरा श्रृंगार सब, मेरे सपने गए आज बस हार सब, मिट गए देश पर तुम मेरी जीत हो, बिन तुम्हारे अधूरा है संसार ये, तुम ही तो मेरे प्यारे परम मीत हो, तुम न हो तो है सूना ये जीवन मेरा, तुम न हो तो है सूना ये जीवन मेरा, तुम ही तो मेरी शाश्वत अमर प्रीत हो, बिन तुम्हारे अधूरा है संसार ये।
आहा।
और देखिएगा माता-पिता की व्यथा देखिए।
बहुत सुंदर।
रास्ता देख बूढ़ी ये आँखें थकी, रास्ता देख बूढ़ी ये आँखें थकी, यादें तेरी वो बचपन की मन में बसी, कौन थामेगा लाठी यही सोच है, आज माँ बाप के मन पे ये बोझ है, रह गया जो अधूरा वही गीत हो, बिन तुम्हारे अधूरा है संसार ये, तुम ही तो मेरे प्यारे परम मीत हो, तुम न हो तो है सूना ये जीवन मेरा, तुम न हो तो है सूना ये जीवन मेरा, तुम ही तो मेरी शाश्वत अमर प्रीत हो, बिन तुम्हारे अधूरा है संसार ये।
बहुत बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
वंदना जी, आपके गीत में आपने एक सैनिक के परिवार में उसके चले जाने के बाद जो हाल होता है, जो दृश्य बनता है, उस सारे दृश्य को अपने गीत में चित्रित कर दिया है। अपनी अभिव्यक्ति में उन सभी की, माता-पिता की, उसकी पत्नी की, सबकी वेदना आपने दर्शाई है। बहुत सुंदर पंक्तियों में आपने संजोया है इस गीत को और हमारे सैनिकों के लिए ये बहुत सुंदर श्रद्धांजलि आपने अर्पित की है।
शुक्रिया।
सभी शहीदों को नमन करते हैं हम आप गीत आपके इस गीत के साथ।
शुक्रिया।
बहुत-बहुत बधाई आपको इस सुंदर गीत के लिए।
शुक्रिया, शुक्रिया। नर, हरीश नवल जी मुझे आशीर्वाद दे रहे हैं, कह रहे हैं वंदना जी बहुत सुंदर हृदय स्पर्शी।
जी, सर आपको बहुत बधाई दे रहे हैं। बहुत-बहुत धन्यवाद सर आपका।
बहुत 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 आभार सर आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। तूलिका जी भी जुड़ गई हैं, वो भी सुन रही हैं, दमयंती जी भी लिख रही हैं।
बहुत धन्यवाद तूलिका जी, बहुत शुक्रिया आप सभी का।
बहुत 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 धन्यवाद। आप वास्तव में आपका संचालन मैं मैं भी देख रही थी अभी पहले से यूट्यूब पर, तो बहुत ही अच्छा संचालन आपका चल रहा है, बहुत अच्छा आयोजन आपने ये सभी लोगों को जो जोड़ा है आज।
इतनी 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 गुणी और इतनी ज्ञानी और इतनी प्यारी शायरा और, और कवित्री हमारे साथ जुड़े हैं, तो संचालन में तो निखार आना लाजिम ही है, वो तो हो ही जाएगा।
अरे वाह!
तो बहुत बहुत सुंदर आप लोगों की प्रस्तुति है, तो हमें भी बहुत अच्छा लग रहा है संचालन करने में।
नहीं आप
जी।
जी शुक्रिया, शुक्रिया।
और अब आप क्या प्रस्तुत करेंगी वंदना?
भूपेन्द्र सिंह जी भी लिख रहे हैं बधाई।
जी, जी, बहुत धन्यवाद।
आ, मैं अभी गीत में सुना चुकी, तो अब मैं एक गजल आपके सामने रखती हूँ।
जी, जी।
मेरा समय जब हो जाए तो मुझे जरूर आप इशारा कर दें।
जी जरूर, हम हम बता देंगे। आप अ, अता कीजिए।
क्योंकि गाते-गाते हम ब- भूल जाते हैं कई बार <chuckles> समय ज़्यादा हो जाता है।
नहीं, आप उसका आप उसका बिल्कुल ध्यान मत रखिए, आप अपने अपनी रचनाओं में ही खोई खोए रहिए, उसके लिए हम हैं, हम आपको बता देंगे।
जी। <laughs> जी, शुक्रिया, शुक्रिया। चलिए मैं एक ग़ज़ल रखती हूँ। <clears throat> उठ रहा है धुआँ मकानों से, उठ रहा है धुआँ मकानों से, जैसे उठता है कारखानों से। आजकल की व्यथा कह रही हूँ ये। <clears throat> सोचती हूँ अलग ही बन के रहे, सोचती हूँ अलग ही बन के रहे, अपना किस्सा सभी फ़सानों से, अपना किस्सा सभी फ़सानों से, उठ रहा है शुक्रिया, बहुत-बहुत शुक्रिया।
क्या बात। बहुत बहुत खूब, बहुत खूब।
उठ रहा है धुआँ मकानों से। और शेर देखिएगा। <clears throat> छाह के वास्ते लगाए थे, छाह के वास्ते लगाए थे, आग बरसी है शामियानों से,
बहुत खूब।
आग बरसी है शामियानों से, उठ रहा है धुआँ मकानों से। और कहती हूँ। जिनमें हम साथ-साथ खेले थे, जिनमें हम साथ-साथ खेले थे, हो गए दूर उन दलानों से, हो गए दूर उन दलानों से, उठ रहा है शुक्रिया, बहुत-बहुत शुक्रिया रीता जी, आप बड़े स्नेह के साथ सुन रही हैं।
बहुत खूब, बहुत खूब। सच्चा शेर। वाह! क्या बात क्या बात।
उठ रहा है धुआँ मकानों से, और कहती हूँ जो लोग विदेश चले गए और फिर लौट कर नहीं आए।
जी।
कुछ परिंदे उड़े तो ऐसे उड़े, कुछ परिंदे उड़े तो ऐसे उड़े, हो गए दूर आशियानों से, हो गए दूर आशियानों से।
हाँ हाँ बहुत बहुत खूब।
उठ रहा है धुआँ मकानों से। और कहती हूँ उन्हीं लोगों के लिए <clears throat> ये ज़मीं ही असल ठिकाना है, ये ज़मीं ही असल ठिकाना है, लौटना होगा आसमानों से, लौटना होगा आसमानों से। उठ रहा है धुआँ मकानों से। और आखिरी शेर देती हूँ गज़ल का।
जी जी।
अब ना तुझसे फरेब खाएँगे, अब ना तुझसे फरेब खाएँगे, अब न तुझसे फरेब खाएँगे, हम हैं वाकिफ तेरे बहानों से।
क्या बात है, क्या बात है, बहुत खूब, बहुत खूब।
बहुत शुक्रिया। अब न तुझसे फरेब खाएँगे, अब न तुझसे फरेब खाएँगे, हम हैं वाकिफ तेरे बहानों से।
अरे।
उठ रहा है धुआँ मकानों से, जैसे उठता है कारखानों से। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार।
बहुत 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 शानदार गजल।
प्रेम प्रेम भारती जी, पूनम चौहान जी, प्रतिमा जी, नीलम वर्मा जी, कैलाश जोशी जी, मोनिका सिंह जी और आसमा गोयल जी, हरीश नवल सर, भूपेंद्र सिंह सर सभी जुड़े हुए हैं और हौसला अफजाई कर रहे हैं और बहुत पसंद की जा, जा रही है।
शुक्रिया सभी सभी का बहुत आभार, बहुत जोशी जी कुछ बोल रहे हैं?
जी नरेश चंद्र जोशी जी जुड़े। जी।
हाँ, रीता जी अ, वो अ, प्रेम बिहारी मिश्रा जी हैं, उन हाँ, उनका नाम आप गलत बोली तो <laughs>
जी।
अच्छा।
प्रेम
अच्छा प्रेम बिहारी मिश्रा जी।
जी, जी।
जी शुक्रिया।
हुँ।
जी, बहुत-बहुत आभार सभी का। सभी लगातार बहुत अच्छे-अच्छे कमेंट्स दे रहे हैं और बहुत ही स्नेह मुझे मिल रहा है, मेरे काव्य पाठ को पसंद किया जा रहा है। हरीश नवल जी भी लिख रहे हैं बहुत उत्कृष्ट, बहुत-बहुत शुक्रिया सर। नीलम वर्मा जी। सभी लोग मेरा काव्य पाठ सुन रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और रीता जी आप बहुत ही स्नेह के साथ मेरा काव्य पाठ सुन रही हैं, आपका भी बहुत-बहुत आभार।
बहुत बहुत सुंदर प्रस्तुति और सभी विधाएँ जो भी आपने पढ़ी, दोहे, माहिया, मुक्तक, गीत, गजल, पाँच विधाएँ आपने हमें सुना दी हैं और सभी में ही आपको महारत हासिल है।
जी।
बहुत शानदार प्रस्तुति। और अभी एक रचना आप और कोई सुनाना चाहती हैं तो बहुत स्वागत है आपका।
शुक्रिया, शुक्रिया। जी, जी, ज़रूर मैं <clears throat> दो मुक्तक अपने पिता डॉक्टर कुंवर बेचैन जी की स्मृति को समर्पित करना चाहती हूँ।
जी बहुत स्वागत है। नरेश जी हमारे अगले वो शायरा कवित्री जुड़ जुड़ जाएँ तो उनको जोड़ लीजिएगा साथ में। जी वंदना जी स्वागत है।
जी, मैं प्रस्तुत कर रही हूँ अपने पिताश्री डॉक्टर कुंवर बेचैन जी को समर्पित दो मुक्तक।
जी।
आपके बिन जी सकेंगे कल्पना कैसे करें, आपके बिन दिल बहुत है अनमना कैसे करें। याद हरदम आपकी दिल में लिए फिरते हैं हम, आपके बिन हम अकेले साधना कैसे करें, आपके बिन हम अकेले साधना कैसे करें, आपके बिन जी सकेंगे कल्पना कैसे करें।
वाह वाह।
और एक मुक्तक देती हूँ।
जी स्वागत है।
याद दिल से आपकी ना भूल पाते हम सभी, आज आप देखेंगे कि पापा जी के गीतों को सभी लोग गा के, वीडियो बना के या यूट्यूब पर डाल रहे हैं, तो उसी बात को कहती हूँ।
जी जी।
याद दिल से आपकी ना भूल पाते हम सभी, आपके गीतों को हरदम गुनगुनाते हम सभी। छोड़ कर हमको न जाने किस जहाँ में आप हैं, लौट आओ आपको आवाज़ देते हम सभी, लौट आओ आपको आवाज़ देते हम सभी। आपके बिन जी सकेंगे कल्पना कैसे करें, आपके बिन दिल बहुत है अनमना कैसे करें। बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत सुंदर प्रस्तुति। और नरेश जी, हमारी अगली कवित्री जुड़ी हैं साथ में क्या कि नहीं? सुप्रिया सिंह वीणा जी। जी, आ, आपकी प्रस्तुति बहुत शानदार रही वंदना जी, और आपने अलग-अलग विधाओं में हम हमारे दर्शकों को अपनी रचनाएं सुनाई। सभी दर्शकों ने बहुत पसंद की और बहुत सराहा आपकी रचनाओं को, और इस पटल पर आकर हम सभी को अपनी रचनाओं से अभिभूत करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बधाई देते हैं।